उन्नाव के शुक्लागंज स्थित गोताखोर कटरी क्षेत्र में इन दिनों मगरमच्छ देखने से स्थानीय लोगों में दहशत है। पिछले सप्ताह से सोशल मीडिया पर भी स्थानीय लोग मगरमच्छ के अलग अलग वीडियो बनाकर वायरल कर रहे हैं, जिसके बाद वन विभाग हरकत में आया और वन विभाग की टीम ने गंगा कटरी का निरीक्षण कर स्थानीय लोगों को गंगा किनारे न जाने का निर्देश दिया है। वहीं क्षेत्रीय लोगों के मुताबिक मगरमच्छ का पूरा कुनबा गंगा में मौजूद है। गंगा का जलस्तर घटने के बाद अब शुक्लागंज के गोताखोर कटरी में मगरमच्छ का कुनबा देखने से स्थानीय लोगों में डर का माहौल है। वहीं वन विभाग की टीम गंगा किनारे पहुंची। क्षेत्रीय लोगों के अनुसार मगरमच्छ दोपहर के समय गंगा के बीच रेती में धूप सेकने के लिए कुछ देर के लिए बाहर निकलते हैं।
उन्नाव के शुक्लागंज स्थित गोताखोर मोहल्ले में इस समय लोग दहशत में हैं। यहाँ पर गंगा कटरी के इलाके के क्षेत्र में जो बगल में गोताखोर मोहल्ला पड़ता है, यहाँ पर लगभग आधा दर्जन से अधिक मगरमच्छ देखे गए हैं, जिसके बाद यहाँ के लोग परेशान हैं। लोगों का ये कहना है कि अब फिलहाल उन्होंने रेती की खेती शुरू कर दी है, जिस कारण उन्हें गंगा पार करके बीच में जाना पड़ता है और ऐसे में बड़े-बड़े मगरमच्छ जब उनको दिख जाएं तो कहीं ना कहीं उन लोगों के अंदर भय व्याप्त है। यहाँ पर मेरे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि उन्होंने जो मगरमच्छ देखे हैं वो क्या बताना चाहेंगे। अ, सबसे पहले अपना नाम बताइए।
शकील हुसैन।
अ, शकील जी, ये बताइए कि मगरमच्छ आपने कब देखा?
लमसम पंद्रह दिन से दिख रहा है यहाँ पर और हम लोग को पार जाने में दिक्कत होती है।
लगभग कितने मगरमच्छ हैं? क्योंकि बताया जा रहा है कि झुंड है कुछ।
ऐसा लगता है कि गंगा बैराज से छोड़े गए हैं, काफ़ी मग, मगरमच्छ हैं और आए दिन दिखते रहते हैं और हम लोग को भय ऐसा लगता है कि पार जाने में दिक्कत है, बच्चे छोटे छोटे पानी किनारे नहाने लगते हैं।
आप लोगों ने आला अधिकारियों से इस बात की सूचना दी थी, कल वन विभाग के कुछ लोग भी आए थे, तो उन लोगों ने क्या कुछ आश्वासन दिया है या सतर्क रहने के निर्देश दिए हैं?
हाँ, सतर्क देने के निर्देशक दिए हैं।
निर्देश दिए हैं जी। चलिए, तो जैसा कि इन्होंने बताया कि वन विभाग के कुछ लोग आए भी थे, चूँकि आला अधिकारियों तक इस बात की सूचना है, लगातार वायरल हो रहे हैं यहाँ के वीडियो, जिसके बाद अधिकारी आए थे, उन्होंने यहाँ पर देखा सुना और यहाँ आसपास के लोगों को ये सख्त निर्देश दिए हैं कि कोई भी गंगा के आसपास ना रहे, चूँकि मगरमच्छ है और उससे कहीं ना कहीं एक बड़ा खतरा हो सकता है। कैमरामैन हरिओम गुप्ता के साथ द्विजेंद्र मिश्रा, K News India, शुक्लागंज।